तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel him Gk Bhandara में। तो दोस्तों police bharti को लेके एक बहुत बड़ा अपडेट सामने आया है। तो हम बात करेंगे इसमें कि जो मार्क्स स्कीम रहने वाली है वो क्या होगी, इसमें पेपर जो है कितने नंबर का होगा और आपको जो एडिशनल मार्क्स हैं वो किस किस चीज़ों के आपको मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसमें जो पहली बार आपका डोप टेस्ट होगा, ठीक है। भर्ती के नियमों में बदलाव का जो ड्राफ्ट जारी किया गया है और पंद्रह दिनों के अंदर अंदर जो है वो आपत्तियों की मांग की गई है। अगर किसी को कोई आपत्ति होती है तो वो इसमें दे सकता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं बारह सौ छब्बीस पद जो है वो पुलिस के भरने जा रहे हैं और इसमें जो महिलाओं का आरक्षण है वो तीस प्रतिशत कर दिया गया है, ठीक है, जो पहले पच्चीस प्रतिशत था, ठीक है। तो आप इस न्यूज़ को पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो चलते हैं मेन खबर की तरफ, ठीक है, जिसका आप सभी को इंतज़ार था कि ये police bharti कब आएगी और इसका पेपर पैटर्न क्या रहने वाला है और मार्क्स स्कीम क्या होगी, ठीक है। तो बात करते हैं जो हमारा पेपर रहने वाला है दोस्तों वो होगा नब्बे मार्क्स का, ठीक है। तो नाइन्टी मार्क्स का आपका पेपर रहेगा। जो एडिशनल जो एडिशनल मार्क्स हैं दोस्तों इसमें वो रहने वाले हैं आपके एनसीसी के, ठीक है। एनसीसी के आपको इसमें चार मार्क्स हैं मैक्सिमम और हाइट के हैं छः मार्क्स, ठीक है। तो आप अपने ध्यान में रखें ये बात। तो एनसीसी ए सर्टिफिकेट वालों को जो नंबर मिलने वाले हैं वो होंगे एक नंबर, एनसीसी बी वालों को मिलेंगे दो नंबर और एनसीसी सी जिसके पास है उसको चार नंबर डायरेक्ट मिलेंगे, ठीक है। तो इसमें लंबाई में भी एक इंच बढ़ा दिया गया है, ठीक है। मान लीजिए पहले आपकी पाँच छः पे आपको एक नंबर मिल जाता था, अभी आपको पाँच सात से नंबर जो है वो मिलना शुरू होंगे, ठीक है। अब police bharti में महिलाओं को पच्चीस के बजाय जो है वो तीस प्रतिशत आरक्षण मिलेगा, ठीक है। और चलते हैं न्यूज़ की तरफ। हिमाचल प्रदेश में लोकसभा चुनाव से पहले पुलिस कांस्टेबल की भर्ती होगी, ठीक है। तो लोकसभा के जो चुनाव होने वाले हैं वो उससे पहले ये भर्ती करवा दी जाएगी, ठीक है। भर्ती के सभी वर्गों के लिए एक एक इंच जो है लंबाई बढ़ाई गई है। भर्ती के लिए सरकार ने कुछ बदलाव किए हैं। सामान्य वर्गों के लिए पुरुष पुरुष भर्ती के लिए लंबाई पाँच पॉइंट छः फीट, आरक्षित वर्गों के लिए पाँच पॉइंट चार। जो मिनिमम हाइट चाहिए वो पाँच छः और पाँच चार रहेगी, ठीक है। पर इस पर आपको कोई भी मार्क्स नहीं मिलने वाले हैं, ठीक है। तो महिलाओं के लिए जो हाइट है वो पाँच पॉइंट दो फीट रखी गई है। पुलिस मुख्यालय बारह सौ अट्ठाईस पदों को भरने की औपचारिकताएं पूरी करने में जुटा है। संशोधित पुलिस भर्ती में महिलाओं को तीस प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा। इससे पहले पुलिस की जो भर्ती होती थी उसमें पच्चीस प्रतिशत जो आरक्षण था वो महिलाओं को दिया गया था, जो इस बार करके तीस प्रतिशत कर दिया गया है, ठीक है। तो लोक सेवा आयोग के माध्यम से यह भर्ती होगी। पुलिस मुख्यालय की ओर से इसके लिए पंद्रह दिन के भीतर जो है वो आपत्ति और सुझाव मांगे गए हैं, ठीक है। तो आपको पता है कि police bharti जो है वो काफ़ी टाइम से लटकी गई थी, तो इस पर एक बड़ा अपडेट जो है वो सामने आया है, ठीक है। और इसकी जो ग्राउंड रहने वाला है हम उसके बारे में बात करेंगे। पुलिस अभ्यर्थियों को जो है वो पंद्रह सौ मीटर में अपने दौड़ पूरी करनी होगी और वो साढ़े पाँच मिनट तक पूरी करनी पड़ेगी। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ा अपडेट है। तो पहले जो साढ़े छः मिनट में दौड़ पूरी करनी होती थी वो अब साढ़े पाँच मिनट कर दी गई है, ठीक है। तो न्यूज़ में तो यही निकल के आ रहा है, हो सकता है इसमें थोड़े चेंजेस किए जाएँ, ठीक है। महिलाओं के लिए जो है वो 800 मीटर की दौड़ होगी और उन्हें ये ये दौड़ है वो तीन मिनट पैंतालीस सेकंड में करनी होगी। तो दोस्तों मुझे लगता है यहाँ पे थोड़ी गड़बड़ है, तो दौड़ जो होगी वो साढ़े छः मिनट में ही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है साढ़े पाँच, पर मुझे लगता है कि ये साढ़े छः मिनट में होगी, ठीक है। तो बात करें हाई जंप की, ठीक है, तो पुलिस अभ्यर्थियों के लिए जो है 1.35 मीटर और महिलाओं के लिए 1.10 मीटर की ऊंची कूद, ठीक है, होगी। और बात करें लॉन्ग जंप की तो वो पहले की तरह ही है, चार मीटर पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए तीन मीटर, ठीक है। तो आप इस न्यूज़ को पॉज करके अच्छे से पढ़ते हैं। तो दोस्तों अगर आपको इसी तरह के और अपडेट चाहिए होंगे तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह के और अपडेट जो है वो आप तक पहुंच सकें टाइमली, ठीक है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, और इससे जुड़ी कोई भी आपको Mock Test चाहिए होगी और या सिलेबस चाहिए होगा तो आप हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अभी के लिए जय हिंद।